बाजरे की कीमतों में लगातार गिरावट का दौर जारी है। बाजरे की फसल की कटाई मड़ाई हरियाणा राजस्थान में फिलहाल जोरों पर चल रही है, जिससे 200 से 250 रुपए नए माल में मंदा देखने को मिल रहा है। उम्मीद की जा रही है कि भविष्य में जल्द ही सौ रुपये प्रति क्विंटल और घट जाने की संभावना बन गई है। इस बार उत्तर भारत में बरसात कम होने और ऊँचे भाव रहने से किसानों ने बाजरे की बिजाई अधिक की है। फसल भी चौतरफा बम्पर बताई जा रही है, जिससे उत्पादक मंडियों में एक बार फिर से मंदे का दलदल बनता दिखाई दे रहा है। हरियाणा राजस्थान के सीमावर्ती क्षेत्रों में फसलें तेजी से आ रही हैं। नया बाजरा रेवाड़ी, हिसार, रोहतक, जींद, पटौदी, हिसार, शेखावटी, मरुधर लाइन में छह से आठ हजार बोरी दैनिक आवक होने लगी है। रेवाड़ी और इसके आसपास की छोटी मंडियों में बाजरे का भाव 1840 से लेकर 1850 रुपए प्रति क्विंटल के आसपास देखने को मिल रहा है। उधर यूपी में भी बाजरे की बिजाई किसानों ने बहुत अधिक की है। बरसात कम होने के बावजूद फसल जबरदस्त है। आवक का दबाव लगातार मंडियों पर देखने को मिल रहा है, जिससे भाव घटने के आसार बन चुके हैं। अक्टूबर में बाजरा टुंडला, इटावा, फर्रुखाबाद, राठ, उरई, औरैया लाइन में आने लगेगा और प्रयागराज लाइन में अक्टूबर के अंत में माल का दबाव बनता दिखाई देगा। लेकिन चारों तरफ फसल बहुत ही बढ़िया बताई जा रही है। इस बार बाजरे का उत्पादन 140 लाख टन तक होने का अनुमान लगाया गया है, जो बीते सीजन में पिचासी लाख टन हुआ था। इन परिस्थितियों में बाजरे के भाव जो ऊपर में साढ़े तेईस सौ रुपये मोली बरवाला देखा गया है, वह अब बनने मुश्किल लग रहे हैं। इस समय बाजरा दो हजार रुपये प्रति क्विंटल के आसपास देखने को मिल रहा है। मौसम अनुकूल होने से दूसरे क्षेत्रों में भी चौतरफा बाजरे की बिजाई अधिक देखने को मिली है। इसके अलावा बाजरे की बिजाई पूर्वी यूपी के प्रयागराज में, अश्लेषा में और मघा नक्षत्र में देखने को मिलती है, जो इस समय तक 120 प्रतिशत तक होने की खबरें आ रही हैं। आगे फसल बरसात एवं चलने वाली तेज हवा से अगर बच गई तो प्रयागराज लाइन में भी इसका उत्पादन रिकॉर्ड होने की उम्मीद जताई जा रही है। Bureau report, market times TV.